उद्यानिक फसल मन में फर मन कर खेती कैसे करल जाए, का उपाय लगाल जाए कि उकर पैदावार बढ़े, ई सब कर जानकारी लेके आई। तो चलो सबसे आगे हमरे मन देखब अम्बा कर खेती लगिन मुद जानकारी का है और मन ले। माटी इकर ले दोमट और बलोई दोमट जेकर में जीवांश कर अधिका मात्रा वाला और बेस पानी निस्किक वाला माटी रहे चाहिए। इकर उन्नत प्रभेद का का है? उन्नत प्रभेद महीना कर हिसाब से अलग अलग है, से के ध्यान से सुनो। मई और जून में जे फर पाकेल उकर ले उन्नत प्रभेद आहे बम्बई अल्फांसो, जरदालू, गुलाब, खस। जून में जे फर पाकी अम्बा कर सेकर उन्नत प्रभेद आहे लंगड़ा, मालदा, दसहरी, कृष्ण भोग, हिमसागर। जुलाई में जे अम्बा पाकी सेकर उन्नत प्रभेद आहे सिपिया, फजली, मल्लिका, आम्रपाली। अगस्त में पाके वाला फर चैसा, सुकुल। इकर प्रसार विधि कैसन है? इके ग्राफ्टिंग विधि से लगाल जाए। पौधा रोपे कर विधि क्या है? एक सम भूमि ले वर्गाकार या कि आयताकार और ढलोई भूमि में कंटूर विधि से पौधा के रोपे चाहिए। गाढ़ा कर आकार कैसन रहे चाहिए और कोड़े कर बेरा कौन रहे चाहिए? तो गाढ़ा कोड़े कर बेरा मई से अप्रैल है और लगाए कर आकार है एक मीटर गुना एक मीटर गुना एक मीटर। पौधा लगाए बेरा अम्बा कर पौधा के लगाए सबसे बेस बेरा है जून से अगस्त। गढ़ा के भरे ले माइंद कतना देख चाहिए? गढ़ा के भरे बेरा उकर में ई माइंद के देल बेस रहेल। गोबर माइंद दस किलोग्राम, करंज खरी दो किलोग्राम, डीएपी एक किलोग्राम, एमओपी पाँच सौ ग्राम, मिथाइल पैराथियोन धूल सौ ग्राम। माइंद और उर्वरक कर मात्रा प्रति पौधा और प्रति बरिस कतना रहे चाहिए? पहिल बछर में 10 किलो गोबर माइंद, 90 ग्राम नेत्रजन, 25 ग्राम स्फुर, 60 ग्राम पोटास प्रति पौधा हर एक बछर में देख चाहिए। यह अनुपात में 10 बछर तक माइंद कर मात्रा के बढ़ाते जाएं, माने कि दोसर बछर पहिल बछर कर दुगना, तीसर बछर पहिल बछर कर तिगुना। यह लखे 10 बछर में पहिल बछर कर 10 गुना देख चाहिए।
ग्यारह बछर में दसवां बछर कर जे मात्रा रोरे मन देही ओहे मात्रा के रहक देव। अंतर्वर्ती फसिल का का है? सब्जी, केरा, पपीता, अनार, टमरस और दवाई वाला फसिल मन। पटाए कैसे करे चाहिए? छोटका पौधा में जाड़ कला में 10 से 15 दिन कर भीतरे और गरम कला में 10 दिन कर भीतरे पटाए देख चाहिए। फल देवैया पौधा में अप्रैल मई में दसे दिने में पटाए देख चाहिए। पौधा संरक्षण। देखो भाई, हर एक पौधा में पिलवा मन लागे ना, बीमारी मन हो जाएला, तो उकर रोकथाम करे लगिन उपाय करे चाहिए। तो इकरो पौधा कर संरक्षण का लखे करल जाए, कौन बीमारी में कौन पिलवा लागल में सके जानू। सूट गॉल। सूट गॉल पिलवा मनक छुआ पिलवा फसिल कर बढ़वाए डांठी कर आगू बटक सिरा मन में आक्रमण करेल और उ मन के खाए जायल। जेकर में पिलवा मन लाग जायन उकर डायर और डांटी मन में एगो विकृति हो जायल। इकर चलते हरियर हरियर इकर में गुच्छा कर रूप कॉनिकल कोढ़ी नुमा आकृति बन जायल, जेके सूट वॉल कहन। जेकर में पिलवा मन लाग जायन उसन डायर मन में फूल और फर नी निस्केल। इकर रोकथाम कैसे करब रोरे मन? इकर रोकथाम लगिन मोनोक्रोटोफॉस एक मिलीलीटर प्रति लीटर पानी या कि मिथाइल डिमेटॉन 10 मिलीलीटर प्रति 10 लीटर पानी या कि इमिडाक्लोप्रिड एक मिलीलीटर प्रति लीटर पानी कर घोल बनाए के अगस्त कर मध्य पंद्रह दिनक भीतरे तीन धाव छिड़काव कर देवें। पिलवानासी दवाई मन के अदला बदली कर के प्रयोग कर ले बेस रहेल। मधुआ या कि मिलीबग ई दुयो पिलवानासी फसल कर पतई मन कर कोमल डांठी मन के और फूल कोढ़ी मनक रस के भारी मात्रा में चूस लेल। इकर चलते उपज में नुकसान होयल। इकर रोकथाम कर उपाय। उपरे जे नियर पिलवानासी दवाई मन कर प्रयोग कर रही रोरे मन, बस ओहे नियर मधुआओ कर नियंत्रण लगिन करे चाहिए। पौधा कर संरक्षण। पहिला है दिसंबर महीना में गज कर हेठे बटक भूई के कोड़ के मिथाइल पाराथियोन धुरा के माटी में मिसाए देवें। दूसरा है गज कर डायर उपरे एक मीटर कर उपरे पॉलीथीन कर चादर के लिपेट देवें। उपरे और हेठे बटक सिरा के रस्सी से बांध देवें।
धड़ कर चौगुर्दी अलकतरा कर लेप के चघाए देवें। ईसन कर ले भूई से पिलवा मन गछ ऊपरे नी चघें। जैसन जरूरत होए क्लोरोपायरीफोस तरल एक मिलीलीटर प्रति लीटर पानी कर छिड़काव कर देवें। इकर उपज कैसन भेटायल? इकर उपज पाँच साल में दो से चार किलोग्राम, दस साल में चालीस से पचास किलोग्राम, चालीस साल में एक सौ बीस से एक सौ पचास किलोग्राम भेटायल। इकर शुद्ध लाभ कतना बरिश में कतना होयल? इकर शुद्ध लाभ चालीस से पचास हजार रुपये प्रति हेक्टर प्रति बरिस हो जाए।